नमस्कार दोस्तों, प्रशांत महासागर जो कि धरती का सबसे बड़ा महासागर है, उस महासागर में कुछ ऐसे रहस्यमयी बातें छुपी हुई है जिस वजह से इस महासागर को इतना खतरनाक माना जाता है। दुनिया का सबसे गहरा और सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर लगभग 60 मिलियन स्क्वायर माइल्स तक फैला हुआ है, जो कि कैलिफोर्निया से लेकर चीन तक फैला हुआ है, जिसकी गहराई कई हज़ार फीट है। इमेजिन करके देखें कि आखिर प्रशांत महासागर कितना बड़ा हो सकता है। अगर अर्थ के सभी लैंडमास को इकट्ठा कर दिया जाए फिर भी प्रशांत महासागर उससे ज़्यादा बड़ा है। Pacific Ocean का नाम एक एक्सप्लोरर द्वारा पढ़ा गया था, जो कि एक समुद्र के ऐसे पार्ट में आ गए थे जो कि बहुत शांत था, तब उन्होंने इसका नाम पैसिफिक रखा। फर्डिनेंड मैगलन जो कि एक पोर्टुगीज सेलर थे, उन्होंने ही इसका नाम पैसिफिक रखा। इस महासागर को आज तक पूरा एक्सप्लोर नहीं किया गया। इसके बहुत से पार्ट अभी भी रहस्यों से भरा हुआ है। हुराकेन्स तो इस महासागर में एक आम बात है, लेकिन आज तक का सबसे खतरनाक हुरिकेन्स भी इसी महासागर में ही आया था। 2018 में दुनिया का सबसे खतरनाक स्टॉर्म भी इसी ocean की वजह से आया था, जिसका नाम सुपर टाइफून मैंगखट दिया गया था। उस समय विंड की स्पीड लगभग 165 माइल्स पर आवर थी, जिसने हर जगह तबाही मचा दी। पैसिफिक बेसिन को रिंग ऑफ फायर भी बोला जाता है because of the area of earthquake and volcanic activity, जिस वजह से टेक्टोनिक प्लेट्स एक दूसरे से कोलाइड करके डीप वाटर ट्रेंचेस बना देती है। दुनिया का सबसे गहरा ट्रेंच मरियाना ट्रेंच भी यहाँ मौजूद है, जिसकी गहराई लगभग छत्तीस हज़ार फीट है। प्रशांत महासागर अपने ख़राब मौसम की वजह से बदनाम है। यहाँ कब मौसम बदल जाए इसका अंदाज़ा लगाना नामुमकिन है। कभी यहाँ तो तेज़ बारिश हो जाती है तो कभी तेज़ आंधी आ जाती है। अगर मौसम साफ भी होगा तभी 10 मिनट के बाद क्या होगा किसी को नहीं मालूम। Pacific Ocean में कई तरह के खतरनाक समुद्री जीव पाए जाते हैं, जिसमें से सबसे डेंजरस किलर व्हेल है, जिसको ऑर्केस के नाम से भी जाना जाता है, जो कि ocean फूड चेन में टॉप पर आते हैं। Pacific Ocean जितना शांत दिखता है उससे कई ज़्यादा ही खतरनाक है। कुछ समय पहले पांच लोग मौसम का अंदाज़ा लगा के फिशिंग करने निकले थे। थोड़ा डीप जाते ही अचानक से मौसम बदल गया। तेज़ बारिश और तूफान की वजह से उनकी बोट डगमगाने लगी, लेकिन वो तो शुक्र है कि वहीं एक बड़ी कार्गो शिप जा रही थी और उन पांच लोगों की जान बचा ली गई।